हम सभी जानते हैं कि Indian Railways जो है, हमारे देश की लाइफलाइन है और ये हमारे देश की development में कितनी इम्पोर्टेंट भूमिका निभाती है। और हम ये भी जान रहे हैं कि आजकल Indian Railways का जो काम है, ये बहुत तेज़ी से इंडिया के चारों कोनों में चल रहा है। तो Indian Railway न केवल एक हम लोगों के लिए वरदान की तरह है, बल्कि ये हमारे देश की इकॉनमी का बैकबोन भी है। वहाँ एक तरफ हम देख रहे हैं कि बुलेट ट्रेन ने हमारे देश के दरवाजे पे दस्तक दे दिया है और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जितनी भी सेमी हाई स्पीड ट्रेन है, वो भी जो है Indian Railway की पटरियों पर उतर चुकी है। ये आप फ़ोटो देख सकते हैं तेजस ट्रेन का। ये एक सेमी हाई स्पीड ट्रेन है और एक प्राइवेट ट्रेन है और प्राइवेट जो सेक्टर है वो भी Indian Railways में एक इम्पॉर्टेंट भूमिका निभाने वाला है। और हम ये भी देख सकते हैं कि किस तरीके से Indian Railways का ये रिमार्केबल जो काम है, चिनाब ब्रिज के चिनाब रेलवे ब्रिज के ऊपर जो है Indian Railways ने अपना जो आर्किटेक्चर है उसका एक लोहा मनवाया है। ये एक बहुत इम्पोर्टेंट ब्रिज है जो बहुत सालों से जो है Indian Railways बना रही थी और इसको जो है कामयाबी मिली। और इसी के साथ साथ नॉर्थ ईस्ट को हम जो है इग्नोर नहीं कर सकते। नॉर्थ ईस्ट में के लिए भी जो है Indian Railways ने एक प्रपोजल निकाला है कि नॉर्थ ईस्ट के जो सेवन सिस्टर्स हैं उनके कैपिटल्स को रेलवे से जोड़ा जाएगा। हालांकि ये काम इतना आसान नहीं होगा क्योंकि इनके जो कैपिटल्स हैं ये ज़्यादातर हिली एरियाज़ हैं और इनको जो है बनाने में काफ़ी खर्चा भी आएगा और जो यहाँ की गवर्नमेंट्स हैं उनको भी जो है बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा लैंड एक्विजिशन के लिए और इसको कनेक्ट करने के लिए। तो इसी के संदर्भ में हम देख रहे हैं एक नया जो स्कीम लॉन्च किया गया है Indian Railways के द्वारा, ये एक और कदम होगा Indian Railways के development में और हमारे देश की बहुत सारे जो छोटे सिटीज़ हैं उनको रेलवे से किस तरीके से जोड़ा जाएगा, ये उसकी तरफ एक बहुत इम्पोर्टेंट स्टेप है। तो ये एक स्कीम है Amrit Bharat Station Scheme. इस स्कीम के अंडर जो 1000 जो छोटे और इम्पोर्टेंट जो स्टेशंस हैं उनको जो है डेवलप किया जाएगा। The railways are planning to modernise 1000 small yet important station under the new Amrit Bharat Station Scheme. This is a part from the ambitious plan to revamp 200 big stations under a separate redevelopment plan. और इसके साथ साथ एक और रीडेवलपमेंट प्लान चल रहा है जिसमें 200 बड़े स्टेशंस को जो है और डेवलप किया जाएगा। अब ये जो 1000 स्मॉल स्टेशंस हैं इनको जो है हम लोग सेलेक्ट कैसे करेंगे या Indian Railways किस बिहाफ पे सेलेक्ट करेगी? तो इसका पहला जो कैटेगराइजेशन होगा वो on the basis of passenger traffic होगा। अगर किसी स्टेशन पर बहुत ज़्यादा पैसेंजर ट्रेवल करते हैं और वहाँ पे पैसेंजर्स की जो ट्रैफिक है ये बहुत ज़्यादा है तो उस स्टेशन को इसमें इंक्लूड किया जा सकता है। और सेकंड बेसिस जो पॉइंट इसका बनाया गया है कि वो स्टेशन जो होगा वो कितने इम्पोर्टेंट सिटीज़ को लिंक करता है। जैसे कि हम देखते हैं कि इंडिया के बहुत सारे जो युवा हैं, जो लोग हैं, वो एक सिटी से दूसरे सिटी में ट्रेवल करने के लिए, रोज़गार के लिए जो है रेलवेज़ का यूज़ करते हैं और इस तरीके से बहुत लोग रोजी रोटी कमाते हैं। तो इसी बिहाफ पे जो है इन स्टेशंस को अब डेवलप किया जाएगा। These stations will be redeveloped under what is called the Khurda model of redevelopment. तो एक खुर्दा मॉडल ऑफ रीडेवलपमेंट का प्रोजेक्ट ऑलरेडी चलाया जा चुका है खुर्दा स्टेशन के लिए, और खुर्दा स्टेशन को जो है 4 करोड़ रुपए जो है ऑलरेडी सैंक्शन किए जा चुके हैं कंटेम्प्रेरी अमेनिटीज़ को जो है बनाने के लिए। Khurda station in Orissa was modernised for rupees 4 crore with all contemporary amenities for passengers. तो कंटेम्प्रेरी अमेनिटीज़ क्या होते हैं? ये बेसिक सुविधाएँ होती हैं, जैसे कि टॉयलेट की व्यवस्था या ड्रिंकिंग वाटर की व्यवस्था या बैठने की सीटिंग की व्यवस्था। तो ये सब चीज़ें जो अमेनिटीज़ हैं इनको डेवलपमेंट करने के लिए 4 करोड़ रुपीस जो है खुर्दा स्टेशन के लिए सैंक्शन किए गए और वहाँ पे ये डेवलप हुआ है। The main structure was renovated, the facade was redone and the number of railway tracks was also increased. तो इस डेवलपमेंट के अंदर जो मेन स्ट्रक्चर है उसको फिर से रिनोवेट किया गया और जो इसके रेलवे ट्रैक्स हैं उनको अभी नंबर बढ़ाया गया है। अब हम लोग इस स्कीम के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं।
Under the Amrit Bharat Station Scheme, the divisional railway managers will be responsible for redevelopment of the railway station. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि यहाँ पे एक पर्सन की अकाउंटेबिलिटी को तय किया गया है। मतलब डिविजनल रेलवे जो मैनेजर्स हैं ये इस चीज़ की जिम्मेदारी लेंगे और किसी भी चीज़ की कमी होने पर इन लोगों को ही जिम्मेदार ठहराया जाएगा। The DRMs have been instructed to review existing buildings in the station premises and release space for passengers near the entrances and enable relocation of rail offices to other places. तो DRMs जो हैं, डिविजनल रेलवे मैनेजर्स, ये स्टेशन को काफ़ी करीबी से जानते हैं और वहाँ पर जो सुपरवाइजरी करते हैं, तो इस वजह से इनका जो काम है ये स्टेशन को देखना है कि स्टेशन प्रीमाइसेस में किस किन चीज़ों की कमी है और किन किन चीज़ों को लेकर पैसेंजर्स में प्रॉब्लम्स आती हैं। Modernization of these stations would include improved station approaches to ensure smooth access by widening roads, removal of unwanted structures, properly designed signages, dedicated pedestrian pathways, well-planned parking areas and improved lighting among others. तो यहाँ पे ये ये काम किया जाएगा। स्टेशंस का जो मॉडर्नाइजेशन होगा उसमें जो है रोड की वाइडनिंग की जाएगी, जो अनवांटेड स्ट्रक्चर्स हैं उनको हटाया जाएगा, पेडेस्ट्रियन पाथवेज को जो है इम्प्रूव किया जाएगा, पार्किंग को जो है अच्छे से डेवलप किया जाएगा। The scheme aims at preparation of master plans of the railway station and implementation of the master plan in phases. तो ये इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव है, एम है कि इसमें जो है मास्टर प्लान बनाया जाएगा, उसके अंदर जो है उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा phase wise. To enhance the facilities including and beyond the minimum essential amenities and aiming for creation of roof plazas and city centre at the station in long run. तो जो बेसिक इसेंशियल अमेनिटीज़ है उनकी फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव किया जाएगा और रूफ प्लाजा को भी बनाया जाएगा जिससे ये स्टेशन काफ़ी टाइम तक जो है सर्वाइव कर सके। The station shall aim to meet the needs of the stakeholders, station usage studies as far as possible based on availability of funds and inter se priority. तो प्रायोरिटी के हिसाब से इसको जो है डिवाइड कर लिया जाएगा। जहाँ पर बहुत ज़्यादा नीड होगी उसको पहली प्रायोरिटी में लेके फंड्स की अलॉटमेंट वहाँ पे करी जाएगी, जिससे ये स्कीम का इम्प्लीमेंटेशन धीरे धीरे हो सके। The scheme shall cater for introduction of new amenities as well as upgradation और and replacement of existing amenities. तो यहाँ पे जो कैटरिंग से रिलेटेड जो व्यवस्था है स्टेशनों में, वो इतनी अच्छी नहीं मानी जाती है, तो उसको लेकर भी यहाँ पे इम्प्रूवमेंट कुछ की जाएंगी और जो पुरानी व्यवस्था जो इससे रिलेटेड है उसको अपग्रेड किया जाएगा। This scheme will also cover the stations where detailed techno economic feasibility studies have been conducted or are being conducted but the work for construction of roof plazas has not been taken yet. तो बहुत सारे ऐसे स्टेशंस हैं जहाँ पे इन बेसिक फैसिलिटीज़ के लिए ऑलरेडी प्लान बन चुका है, लेकिन उनके पास फंडिंग ना होने की वजह से काम रुका हुआ है, तो उसको भी जो है इसके अंदर इंक्लूड किया जा सकता है। अब यूनियन Railway Minister ashwanivaishnaw जी ने क्या कहा है? The station should also have a second entry station building and high level platform with a length of, length of 600 metre. तो स्टेशन की दो एंट्री होनी चाहिए और दो एग्जिट भी होना चाहिए। इससे क्या होता है कि जो पैसेंजर होते हैं वो ईजिली, जो है, एंटर हो पाते हैं और अपने आप को, बाकी भीड़ और प्रॉब्लम से बचा पाते हैं। अब ये देखकर भी अच्छा लगता है कि यूनियन Railway Minister जो हैं इतना डीपली, इन स्कीम्स को की स्टडी करते हैं और इन चीज़ों पर ध्यान दे रहे हैं, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। और Indian Railways जो है उम्मीद करते हैं कि आगे भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाएगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे, अ, चैन-, telegram channel पे मिल जाएगा, जिसका link नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.